इसके पहले दोस्तों हमने पार्ट वन जो है इस बोर्ड पेपर का जो 2023 में आज हमारे एक्जामेनेशन में पूछा गया था क्या है यह पेपर मैं आपको एक बार फिर से याद ला देता हूँ क्लास 12 जो है MP बोर्ड का 2023 का मैट्स का पेपर चल रहा था इसका पहला पार्ट मैंने आपको करा दिया था objective question अब मैं आपके सामने second part लेकर के आया हूँ आप हम लोग इसका जो दूसरा भाग है वो करने जा रहे है देखिए question number six क्या कह रहा है two marks का a दिया one two three b दिया है four five six seven and f equal to one four two five three six है a से देखे बी तक एक फलन है तो उसे दिखीजिए कि f एक है कही है यह मैंने कल ही sample paper में आप लोग को कराया था यह sample paper three का question है तो देखिए क्या है इसमें आपको mapping बनानी है यह a लेना है और यह आपको लेना है b और a में लेना है आपको one two three और b में लेना आपको four five six seven दीखे क्या connection है one four से connected है ओके two five से connected है और three किसे connected है c c connected है आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा चूंकि a के a का प्रतेक अव्यव्यव बी के बी के के वल एक के साथ संबन्दित है आता है f कहां से कहां तक a से लेके b तक कैसा फलन है एक एक की फलन है यह आपको बताना था इस पार्ट में चले तो यह हुई हो गया पहला पार्ट इसका हो गया दूसरा इसका समुच्चे जो लोगों ने यह वाला पार्ट किया उनके लिए बात कर लेते हैं जाज कीजे कि समुच्चे 1,2,3,4,R,1,2,2,2,1,1,4,4,4 जो है वो प्रदत सम्बंद स्वतुल तथा संक्रमक है परंतु सम्मित नहीं है मतलब आपको जाज करना है कि यह क्या है स्वतुल्य है संक्रमक है और सम्मित नहीं है तो देखे कैसे बात करते हैं स्वतुल्य यहाँ पर कैसे हम शो करेंगे सवतुल्य के देखे, देखे, यहाँ पर R के जो आपके पास set है, set को A मान लिजए, set के अंदर क्या रिया है, 1, 2, 3, 4 है, ओके, तो 1, 1 exist कर रहा है, 2, 2 exist कर रहा है, 3, 3 exist कर रहा है, यह देखे, और 4, 4 भी exist कर रहा है, मतलब यहाँ पर 1, 1 भी है, 2, 2 भी है, 3, 3 भी है, 4, 4 भी है ओके तो मतलब की 1,1 भी है belongs to R, 2,2 belongs to R, 3,3 belongs to R and 4,4 belongs to R, मतलब की इस set का दिये गए set का प्रतेक अवयब जो है क्या कर रहा है खुद के साथ relation बना रहा है इसलिए यह कैसा होगा यह स्वतुल्य होगा अब बात करते हैं संक्रमक की तो देखे आपको जो उपस्थित हैं उनमें संक्रमक की जोड़ी देखी जाती है तो यहाँ पर 1,2 है ओके और 2 के साथ 2 शुरू हो रहा है तो इसके साथ एक ही प्यार बन गया 1,2,2,2 अब देखो 1 के साथ कौन बन रहा है वन के साथ कोई नहीं बन रहा क्योंकि हाँ वन के साथ यह बन रहा है तो इसका भी कोई दिक्कत नहीं है आप 4,4 है 1,3 है 3,2 है है ना देखे 3,3,3,2 तो यह 3,2 आ गया एन 1,3,3,3 पैर कर जाएगा तो 1,3 तो 1,3 बन रहा है हाँ तो clearly देखे यहाँ पर हर element के लिए यह कैसा है संक्रमक है यह कैसा है सभी के लिए क्या है संक्रमक है ठीक है ना तो संक्रमक तो हो चुका है क्यों हो चुका है क्योंकि देखो यहाँ पर जितने भी element है ऐसा कोई element नहीं है जो इसकी संक्रमकता को तोड़ रहा है संक्रमक को हर को ही फॉलो कर रहा है इसलिए संक्रमक है ठीके ना अब बात करते हैं सम्मित की तो देखें यहाँ पर इस सम्मित की यदि मैं बात करूँ तो 3,2 belongs to R है बट 2,3 जो है इसका उल्टा वो R को belong नहीं कर रहा है अता ही यह क्या होगा अता ही है सम्मित नहीं होगा अता ही है सम्मित नहीं होगा तो बहुत ही सिंपल कोश्चन आया है वैसे ज़्यादा तर बच्चों ने ऊपर वाला कोश्चन किया होगा क्योंकि ऊपर वाला ज़्यादा ही यह थोड़ा सा हलका सा difficult कहा सकता हूं मैं चले अगला question कहा रहा है कि सिदे कीजिए कि sin inverse minus x equal to minus sin inverse x मतलब कि एकदम basic वाला question पूछ लिया है sin inverse minus x equal to minus sin inverse x आईए देखे कैसे करते हैं इस question को आप एकाम करिए कि यहाँ पर आपने sin inverse minus x देखे क्या होता कोई angle होता है ठीक ना कोई क्या होता है angle होता है तो ले लिजे माना माना sin inverse का minus x आपने क्या मान लिया theta मान लिया क्या मान लिया आपने theta मान लिया तो आपने sin inverse minus x को theta मान लिया है तो यहाँ से देखे minus x equal to कितना हो गया minus x equal to हो गया आपके पास में कितना बन गया माइन, x equal to, यहाँ पे बन गया sin of theta, ओके, तो x equal to कितना हो गया, minus का sin theta, x equal to कितना हो गया, आपके पास minus का sin theta, ठीक है न, तो आपको क्या लेकर कर आना है, आपको लेकर कर आना है, कि sin inverse minus x equal to, देश है, चलो बहुत बढ़ी है, अब आप देखो से x equal to आप जानते हो कि यह जो होता है sin minus theta इसको आप लेख सकते हो sin of minus theta sin of minus theta ठीक ना आप देखो LHS लेकर के चले हो LHS और आपको RHS मतलब यह चीज लेकर के आनी है बस देखते जाओ होता जाएगा solve it तो x equal to minus sin theta हो गया ठीक ना तो और आपको पता है x equal to minus sin theta तो यहां से देखिए यहां लिख सकते हैं minus sin inverse x sorry यह आप minus sin inverse x इसको मैं एक बार erase कर दूँ कुछ गरबड़ी हो गई है अब देखिए आप देखिए आप यहां से यहां से आप क्या करेंगे यहां से sin inverse का x कितना आ जाएगा minus theta आ जाएगा और आपके पास में theta equals to क्या बचेगा theta equal to बचेगा minus का sin inverse x theta equal to आएगा कितना minus का sin inverse x तो उपर आपके पास में देखिए उपर आपके पास में sin inverse minus x equal to theta था इसको आप number 1 दे दो और इसे आप number 2 दे दो अब ध्यान से देखो इसमें theta sin inverse minus x के equal है और इसमें theta किसके equal है minus sin inverse x के तो logically clear हो रहा है कि sin inverse minus x equal to minus of sin inverse x ओके done तो यह अपना proof हो चुका है चलिए अगला question इसी के और वाला था यह भी वैसे ही लगबग proof होना था आएए देखते हैं इसको कैसे proof कर देते हैं sin inverse x plus cos inverse x equal to pi by 2 तो हम जानते हैं कि sin of pi by 2 minus x sin 90 minus x equal to कितना होता है cos inverse sorry cos x होता है है न यहाँ पर इसकी value किसके equal होती है आपकी इसकी value होती है cos of x के equal इसकी value किसके equal होती ही cos of x के equal होगा करती है ठीक है न अब देखो आप यह cos of x है ठीक है ओकी देखे तो इसको कैसे solve करेंगा यहाँ पर x involve हो रहा है तो आप एक कम करूँ में इसको independently solve करता हूँ तो आपको समझ में आएगा ओके तो यह हमाएं पास question आपको दिया गया है इसको हमको solve करना है दीखे कैसे solve करते हैं इस question को आपके पास identity हुआ करती है sin 90 minus theta is equal to cos theta ठीक ना यह वहीं से solve होगा तो आप क्या लिजे sin 90 minus theta is equal to यहाँ पर ले लिजे क्या cos of theta ठीक ना sin 90 minus theta is equal to cos of theta अब आप एक काम करूँ अब जो है cos theta को x माल लो let cos of theta is equal to x आपने माल लिए cos theta is equal to x माल लिए तो sin of 90 minus theta is equal to कितना हो जाएगा cos theta कितना हो गया x अगर cos theta x है तो theta is equal to कितना बन जाएगा cos inverse x तो यहाँ से 90-θ is equal to कितना हो गया sin inverse x हो चुका है 90 को क्या लिखते हैं हम लोग πाई बाई बाई 2 भी लिखते हैं तो यहाँ से πाई बाई 2 equal to kितना बज़ेगा sin inverse x plus का θ थ थ थ क्या है हमाई पास थ थ थ है cos inverse x तो यह प्रूव हो चुका है हमारा answer क्या हो चै怕 will occur कि पाएबाइट टू टू साइन इन्वर्स एक्स प्लस चॉस इन्वरस एल्स एक्स प्लस कॉसं इन्वरस एक्स एक्स कोल टु किस नो हो जाएगा फाइबड तो ते इसका कुर्ण тоб Πाइभाएट मतलब एकदम बिल्कुल सिंपल कोश्चन एक लाइन का है आपके पास में fx equal to कितना है fx equal to 12x minus 3 है fx निकाल लो कितना आ जाएगा 12 आ जाएगा और fx क्या greater than 0 है और greater than 0 होने का मतलब since fx is greater than 0 जो मतलब fx कैसा होगा fx आपका जो होगा वर्धमान फलन होगा कैसा होगा वर्धमान फलन चलिए अगला कोश्चन दिखिए अगला कोश्चन आपको बूला गया है कि सिद्ध कीजी की आर में आर मतलब minus infinity से infinity मतलब x की जो value है वो कहां से कहां जा लिए minus infinity में करा fx equal to e की power 3x तो जो आपके पास में fx दिया गया है वो कितना दिया है fx आपको दिया गया इतना e की power 3x चलो ओके अब देखो बच्चों एक चीज़ जान लो कि जो यहां पर minus infinity to infinity में जो e की power x होता वो हमेंसा positive होता है ठीक ना तो एक चीज़ आपको notice कननी पड़ेगी यहां पर जो graph होता है e की power x का e की power x का चलो थोड़ा आँगे बढ़ते हैं फिर समझाओंगा मैं आपको तो आप f-x निकाल दो f-x कीकल दो कितना हो जाएगा आपने इसका differentiation किया होगा 3 e की power 3x यह इसका differentiation होना है एगा 3 e की power 3x देखो आप क्या लिख सकते हो f-x एक्वल टू 3 into e की power x का whole power 3 ऐसा आप लिख सकते हो f-x equal to 3 into e की power x की whole power 3 अब आप e की power x के बारे में जान लो कि e की power x जो होता है हमेसा 0 से बढ़ा होता है हमेसा 0 से क्या होता है बढ़ा होगा करता है e की power x क्यों क्योंकि यह exponential function होता है और यह हमेसा 0 से बढ़ा होता है आप कुछ भी value रख दो तो यह knowledge आपको होनी चाहिए कि जो f-x हो हमेसा 0 से बढ़ा होगा तो अगर आप 0 से बढ़े की चीच को की cube लोगे तो यह भी क्या होगा positive होगा तो यह एक चीच क्या देख लिए अपने कि e की power x अगर 0 से बढ़ा है तो इसमें भी e की power x involved है तो जो f-x हाएगा वो भी क्या होगा 0 से बढ़ा होगा तो य कैसा है ये क्या है strictly increasing in r मतलब ये भी जो है इसमें कैसा फलन है ये वर्धमान फलन है ओके बहुत ही simple question चले अगले question क्यों चलते हैं अगला question है मान ज्याद करना है minus 1 to 1 sin की power 5x cos की power 4x answer 0 आ जागा इसका दीखिए क्यों आजाएगा सबसे पहले आप fx ले लिजे तो fx आपके पास कितना है fx आपके पास है sin की power 5x into cos की power 4x तो f minus x कितना हो जाएगा that is equal to sin of minus x की whole power 5 into cos of minus x की whole power 4 that is equal to minus sin की power 5x into cos की power 4x क्योंकि even power तो plus ही आती है but odd power sin minus theta negative आ जाएगा तो आपको दिख रहा है क्या f minus x किसके call आ चुका है minus fx की call आ चुका है और अगर एक दूसरे का negative आता है odd function होता तो odd function का integration कितना होता जीरो होता है अगर fx f minus x equal to minus fx आ गया मतलब कैसा फ़लन विशम फलन आ गया odd function को इंदी विशम फलन बोलते हैं तो अगर विशम फलन आ चुका है तो विशम फलन का integration minus 1 से लेकर plus 1 में कितना हो जागा 0 हो जाएगा तो इसका correct answer कितना हो जागा अगला question थोड़ा तगड़ा दिया था यह question में तो थोड़ी सी महनत लगेगी minus 1 से लेकर के 2 तक integrate करना था इसको थोड़ी सी आपको हल करना पड़ेगा ओके तो यहां पर तो महनत लगेगी बट यह वाला तो question बहुत ही आसान है तो जिन लोगों ने किया होगा यहो पहला ही वाला part कर दीजी दूसरे पर जाना ही कि दूसरा वाला थोड़ा सा difficult है और modulus की property का इस्तमाल करके करना पड़ेगा मैं दूसरा वाला part बता देता हूं देखिए दूसरा वाला part कैसे करेंगी उसके लिए थोड़ा सापको चलना पड़ेगा study corner पर चली देखते हैं दूसरा वाला question क कैसे करते हैं यह देखिए यह question है minus one से लेके two mode of x cube minus x तो modulus function को सबसे पहले हम अंदर वाली चीज़ को हमको break करना पड़ता है तो अंदर वाली चीज़ इसके कितनी है अंदर वाली चीज़ है कितनी x cube minus x तो हम x cube minus x equal to zero से break करेंगे तो यह कितना आ गया हम है पसमिए x common ले ल plus one equal to zero so either x equal to zero x equal to one x equal to minus one यह तीन पॉइंट आ चुके हैं तो मतलब अब हमारा जब integration है वह minus one से लेकरके zero और फिर zero से लेकरके one और one से लेकरके two तीन positions में हमारा function break होगा ओके x equal to zero में क्या होगा zero रक करके देख लो तो zero रक करके देखोगे तो 4-0, x equal to zero से minus 1 से लेकर zero के बीच में कोई value रख करके देख लीजे तो minus one से लेके zero के बीच में कोई value अपलेते हैं तो तो इसको as it is आप open कर दीजे x cube minus x ओके फिर यह negative आ जाएगा तो negative x cube minus x और फिर यह positive जाएगा तो कितना जाएगा x cube minus x का dx कर दीए तीन पार्ट में integration होगा काफी बड़ा जाएगा तो detail में इसकी बात में कभी और करूँगा बट फिलाल ऐसे इसको आपको solve करना पड़ेगा चलिए अगला question देखिए ठीक है अगला question देखते हैं कहरा है कि इसका इस पर प्रच्छे पर ज्याद कीज़े तो सीधा formula लगाना था सद इस a का b पर प्रच्छे पे equal to vector a dot vector b upon mod of vector b यह लग जाएगा इसमें vector a dot vector b तो vector a dot vector b कर दीजिए देखे 1 into 2 का multiply 2 हो जाएगा फिर 2 into 1 है नहीं जे तो 0 हो जाएगा प्लस 0 हो जाएगा प्लस 3 का k का 1 के साथ 3 हो जाएगा upon mod of under root b तो under root b कितना हो जाएगा 2 का square 4 प्लस 1 यानिकी 5 तो answer कितना हैगा 2 और 3 पांच बटे root 5 तो correct answer इसका आएगा under root 5 तो जो इसका प्रच्छे पाएगा वो कितना हैगा under root 5 चलिए अगला question भी application of vectors का है उस समानतर चतर बुझ का 6 तरफल ज्याद कीजिए जिसकी भुजाएं इतनी दी गए तो आपको याद होगा कि समानतर चतर बुझ का 6 तरफल होता था mod of a cross b ओके इसकी जो भुजाएं हैं क्या होता था mod of a cross b तो आपको इसमें A x B का क्या निकालना है? Cross product निकालना है, उसका modulus ले लिना है, तो आपके पास में answer आजागा. A और B का आप cross product निकाल लिजे, और उसका magnitude लिजे, तो आपके पास में answer आजागा. चले अगला देखिए, क्या है? वक्र Y equal to x square और Y equal to 4. वक्र Y equal to x square कहा जाएगा? उपर की तरब जाएगा, क्योंकि Y की power single है, और Y equal to 4 मतलब यह जाएगा, इस तरीके से, तो Y की value 0 से लेकर कहा तक जाएगी? 4 तक जाएगी, और अब आपको निकालना है इसका 6 तरफल. तो बेटर रहेगा, आप इसको Y axis में निकाल दीजिए. ओके, तो इसका कैसा बनेगा, आपके पास में यह बनेगा, x, dy, x, dy, दो गुना कर दीजिए, क्योंकि कुछ area इधर भी है, और कुछ area इधर भी है, तो x, dy, और limit क्या लगा दीजी? जिरो से लेके 4, तो यह हो जागा, 2 times, x की value यहां से कितनी हो जागी? अंडर root y, x की value अंडर root y, क्यों आएगी? क्योंकि x square इकुल टू y है, तो x इकुल टू कितना हो गया? अंडर root y, और यहां पर dy आ जागा, और y के limit कितनी लग जागी? जिरो से लेके 4, और 0 से लेके 4 में इसको आप क्या करिए? इंटिग्रेट कर दीजे, तो आपका answer आ जागा, चलो मैं थोड़ी सी मदद कर दीता हूँ, 2, देखो यह हो जागा, y की power 3 by 2, अपॉन कितना हो जागा? 2 by 3, 1 plus 1 by 2, इसके बाद limit लगा दीजे, कितनी है? 2 by 3 है, हाँ, और इसके बाद limit कितनी लगनी है, आपके पास में, यहाँ limit लगनी है, 0 से लेके 4, ठीक है ना? तो यह कितना हो गया? 4 by 3, अब देखे, 4 की power 3 by 2, यानि कि 4 पर रूट 4, यानि 8 आ जाएगा, और minus कितना 0, तो answer इसका कितना हो गया? 32 by 3, तो जिन लोगों का answer 32 by 3 आया है, वो बिल्कुल सही है, चलिए, अगला question लेकिए, यह वाला हो चुका है, इसके बाद है, अगला question है, y square equal to 4x और x equal to 3, तो यह question मैंने आप लोगको कराया था, और sample paper number 4 में यह question मैं आपको कराया था, y square equal to 4x और x equal to 3, यह line जाती है आपके पास में, ok x equal to 3, तो बहुत ही simple question है, आप यहाँ से क्या निकालेंगे, इसका area कितना निकलेगा, 0 से लेकर के 3 तक का area, और y equal to कितना हो जाएगा, under root 4x, यहाँ पर हो जाएगा, तो under root 4x, dx, 4 का root कितना निकलाएगा, 2, 2 निकलाएगा, 0 से लेकर के 3, और यह कितना हो जाएगा, root का x, और यहाँ पर dx, 2, 4 का root 2 निकलाएगा, 2 root का x, dx, अब आप इसके बाद 0 से लेकर 3 मैं आप इसको integrate कर लिजे, इसका समा कलन कर लिजे, वही आपका answer बन जाएगा, ठीक ना, चलिए अगला question लिखे, का लगला question कर रहा है कि इसका व्यापा खल लिखलाएगा, तो सबसे पहले इस समीकर्ण को थोड़ा सा अच्छे टाइप से लिखलो, तो x का भाग देदो, तो x का भाग देदो कि यह बन जाएगा, dv by dx, plus 2 upon x, और साथ में क्या हो जाएगा, y, और equal to कितना हो गया, x square, तो देखे, यह linear बन चुका है, किस form का बन चुका है, यह बन चुका है, dv by dx, plus py equal to q के रूप का समीकर्ण बन चुका है, linear ने रेखी के समीकर्णे बन चुका है, अब रेखी के इसको आपको हल करना है, तो क्या करोगे सबसे फिले integrating factor, समा कर लोगों को गड़ाँक निकालोगे, e की power p dx, तो p कितना है, 2 upon x, और यहाँ पर कितना जाएगा, dx, तो e की power, यह 2 बाहर आजएगा, और यह कितना हो गया, log x, ठीक है न, तो आप इसको क्या लेख सकते हो, इसे लेख सकते हो, e की power log x का square, क्योंकि 2 जो है, x की power इंप जाएगा, log से e cancel हो गया, के विल क्या बज़ गया, x का square, अब आपको निकालना है इसका हल, तो इसका हल कैसे देते हैं, देख लो, याद कर लो, y into integrating factor is equal to integration of q, into integrating factor dx plus c, okay, so y multiply by integrating factor कितना आया है, x square equal to integration of q, q कीतना आया आपके पास में, q आपके पास में आया है, यहाँ पे आपके पास में, q कीतना आया है, sorry, integrating factor आपका, x square था, सही है, और q आपके पास में कितना है q आपके पास में x बचाए दिखी यहाँ पर x square upon x हो गया था हाँ मैंने गलती कर दी है तो यहाँ पर किवल आपके पास में क्या बचेगा x बचेगा x square upon x that is equal to x तो यहाँ पर x हो जाएगा और यह हो जाएगा x square और यहाँ dx plus c so y into x square equal to x cube हो जागा x cube का integration कितना हो जागा x की power 4 upon 4 plus c यह answer आपका आजाएगा है गया ना यह आपका answer आजाएगा बहुत ही simple question है चले 17 का part number b देख लो बहुत सारे बच्चों ने part number b भी किया होगा कैसे करेंगे देखो dy के नीचे 1 upon y square ले जाएगे और उपर dx ले जाएगे और क्या करदेंगे 1 upon x square करदेंगे दोनों तरफ integrate करदेंगे तो dy upon 1 plus y square कितना हो जागा यह हो जागा 10 inverse y और यह हो जागा 10 inverse का x प्लस कितना c तो यह इसको solve कर लोगे तो यह हो जागा 10 inverse y minus 10 inverse x equal to किता हो जागा c तो 10 inverse इसको हल कर दीजिए तो y minus x upon 1 plus y 1 plus x y इस कुछ तरीके से equal to c को आप क्या लिख सकते हो c को 10 inverse c लिख दो 10 से 10 cancel हो जाएगा answer आगया y minus x upon 1 plus x y equal to c तो जो लोगों ने यह answer लिख लिख आ है उनको full marks मिल जाएगे कोई दिक्कत नहीं है यही इसका correct answer है ठीक ना ओके अगला समीकन question number 4 marks का question आ गया देखी बातों बतों करते करते पता ही नहीं चला कब हम लोग 2 marks से 3 marks और 3 से 4 marks की और पहुँच गया है ओके चली देखे 4 marks का question कह रहा है कह रहा समीकन को हल कीजिए तो इसको समीकन में देखी यहाँ पर 2 x बन रहा है यहाँ भी 2 x बन रहा है तो क्या करो इसमें application लगा दो क्या लगा दो c1 tends to c1 plus c2 plus c3 अगर आप यह application लगाते तो x plus x plus x कितना हो जागा देखी 3 x plus a और यह भी कितना हो जागा यह हो जागा 3 x plus a और यह भी कितना हो जागा यह हो जागा 3 x plus a और यहाँ पर बचा है x यहाँ पर बचा है x यहाँ पर बचा है आपके पास में कितना x और यहाँ पर आपके पास में कितना x और यहाँ पर आपके पास में बचा है x और यहाँ पर बचा है x plus a equal to 0 और जो आप यहां से 3 X ठीक है आपको क्या करना रिखे अब आपको जो है लगतार आप की कोशिष कीजिए तो आपका आंसर एसको खोल कर खोल देंगे तो आपके पाउस आज गा देखिए कि 2-0 हम बनाते हैं, कैसे बनाते हैं 2-0 है, 2-0 आप कैसे बनाते दिखिए, आपके पास में आप application लगा दीजिए, कैसे application लगाएंगे आप यहाँ पर कि C2, C2 tends to, C2 minus का C1 और C3 tends to, C3 minus का C1, यह application लगा दीजिए, तो यहाँ पर कितना आचुका है, 3X plus A, और C2 tends to, C2 minus C1, य X plus A में से X गया, A बचा है, यह भी 0 हो चुका है, यहाँ पर 1 में से 1 गया, यह भी 0 हो चुका है, X में से X गया, 0 और यहाँ पर कितना आच प्लस A में से X गया, तो कितना बचा आपके पस में A बचा है, ठीक है न, अब आप इसको कुछ नहीं simplify कर दीजिए, आपके पास answer answer आजाएगा, तो 3X plus A है यह, ओके, और simplify कर देंगे, तो किसके respect में, column 1, यहने पहली column के respect में, पहले, इस thumb के respect में, यह simplify हो जाएगा, तो कितना बचेगा, A into A, A का square, minus का कितना हो गया, 0 हो गया है, ओके, तो देखे, आपको क्या आ रहा है, यह आ रहा है, A square आ रहा है, और 3X plus A आ रहा है, equal to 0, तो दो चीज़ों का product 0, तो या तो यह 0 होगा, या तो यह 0 होगा, यहने, A equal to 0, तो A equal to 0 कह रखा है कि A 0 के equal नहीं हो सकता, तो फिर अपने पास यही बचा 0 होने के लिए, मतलब कि 3X plus A equal to 0, so I can write 3X equal to minus A, तो X equal to कितना हो गया, minus A by 3, okay, done, तो इस तरीक के से question हो जाएगा, अगला question बहुत ही मस्त है, बहुत आसान करी के से हो जाएगा, इसको क्या करना है, इसमें आपको लगा देना है, simple C1 tends 2, R1 tends 2 लगाना है, आपको R1 plus R2 plus R3, यह आपको operation लगा देना है, फिर इसके बाद यह common आजाएगा आपके पास में, और आपका यह solve होता जाएगा, नहीं बनेगा, तो जरूर कमेंट में मुझसे पूछ लिजीगा, ओके, और इसके बाद यह जो question आया है, अगला question हमें 21, दोस्तों यह थो थोड़ा सा theoretical type का है, तो इसको आप लोग को छोड़ देना था, इसके बाद आपको करना था, sin x square का x square, तो बहुत ही simple है, sin x square का पहले आप इसको y1 ले लोगे, y1 equal to sin x square का, ओके, और फिर आप y2 ले लोगे, क्या हो जागा, x square, और दोनों को आप इसको dy1 upon dx कर देना, कितना जाएगा, cos x square into 2x हो जाएगा, और नीचे dy2 by dx, मतलब कितना हो गया, यह 2x हो गया, 2x से 2x cancel हो जाएगा, answer कितना ज तो मतलब बच्चो कुल मिला के paper बहुत ही छोटा है,